साथियों, Rajasthan के लोगों ने हमेशा से भाजपा को भरपूर प्रेम दिया है, लेकिन मुझे एक बात का अफसोस भी है। मैं कई बार सोचता हूं कि अगर बीते पांच सालों में Rajasthan में डबल इंजन की पावर लगी होती तो यहां का विकास कितना तेज हो जाता। कांग्रेस जिस तरह चीजों को अटकाने, भटकाने और लटकाने की राजनीति करती है, उसमें विकास के कार्य कांग्रेस नेताओं द्वारा अधिकतर पटक ही दिए जाते हैं। ना ये लोग खुद काम करते हैं और न ही काम करने देते हैं। इसके अलावा कांग्रेस के राज में कानून व्यवस्था की स्थिति हर दिन खराब से खराब होती जा रही है। Rajasthan से बीते कुछ समय में जिस तरह की खबरें लगातार आ रही है, उनका संदेश एक ही है, Rajasthan की संस्कृति, यहाँ की परंपरा, यहाँ के गौरव को बचाना है तो राज्य में भाजपा सरकार को वापस लाना ही होगा। कांग्रेस ने यहाँ क्या हाल बना दिया है, कांग्रेस कैसे सरकार चला रही है, ये Rajasthan के लोगों से छिपा नहीं है। अभी कुछ दिन पहले Budget सत्र के दौरान जो कुछ हुआ उसकी चर्चा चारों तरफ है। मुझे एक घटना याद आती है, बहुत साल पहले की बात है, करीब चालीस साल पहले की। तब तो हम राजनीति में नहीं थे, हम अपना संघ का काम करते थे और आमतौर पर संघ परिवारों में भोजन के लिए जाते थे। तो एक दिन मैं सुबह प्रवास कर करके लौटा, बारह एक बज गया था। तो हमारे एक वरिष्ठ साथी मुझे मिल गए, बोले आप कहाँ से आ रहे हो? मैंने कहा अभी आ रहा हूँ, दो दौरे से आ रहा हूँ।
तो बोले भोजन का क्या प्रबंध है? मैंने कहा नहीं, अभी तो कुछ सोचा नहीं है, अभी आया हूं, देखता हूं क्या करता हूं। नहीं बोले चलो जल्दी करो, मेरे साथ चलो। मैंने कहा मैं प्रवास करके आ रहा हूं, मेरा स्नान वान बाकी है। नहीं बोले स्नान कर लीजिए फिर चलते हैं। तो मैंने सोचा कहीं पर उन्होंने भोजन का प्रबंध किया होगा, तो हम चले गए वहां। तो बोले शादी है तो शादी में वहां जाना है, तो चलिए अपने स्वयंसेवक के घर में शादी है। तो हम चले गए। तो जिनके यहां शादी थी वो तो अपने दुकान घर के बाहर थी, वहां काम कर रहे थे, वो दर्जी थे, दर्जी काम कर रहे थे। तो हमने कहा भाई तुम तो कह रहे थे यहाँ शादी है, उनके यहाँ खाना खाना है। हम गए अंदर, उनको नमस्कार किया, हमने पूछा क्या हाल है, कैसे है। फिर उनसे रहा नहीं गया, तो उन्होंने कहा कि क्यों भाई आज तो शादी का निमंत्रण था। बोले नहीं नहीं, ये शादी तो गए साल हो गई, पिछले साल हो गई शादी। तो कहा नहीं नहीं बोले कार्ड है ना। तो हमारे जो साथी थे थोड़े भुलक्कड़ थे, उन्होंने कार्ड निकाला और मैं, मैं हैरान था, पिछले साल का उसी तारीख वाला वो कार्ड था। हम बिना खाए घर वापिस आए। साथियों, खैर इस बात को कोई आपके Rajasthan से कोई लेना देना नहीं है, ये तो मैं अपनी पुरानी बात याद आई तो मैं क्या बता दूं। साथियों, मैं मानता हूं गलती किसी से भी हो सकती है, लेकिन इससे यह भी पता चलता है कि कांग्रेस के पास ना ही विजन है और ना ही उसकी बातों में कोई वजन रह गया है। कांग्रेस के लिए Budget और घोषणाएं होती ही कागजों में लिखने के लिए, योजनाएं और कार्यक्रमों को जमीन पर लागू करने में कांग्रेस का कोई इरादा नहीं होता।